बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह ताला के फज़ल व करम से आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। मैं आज आपको टीन एज गर्ल की फ्रॉक बनाकर दिखाऊंगी और साथ में ट्राउज़र। इस कपड़े से मैं ट्राउज़र तैयार करूंगी और इस कपड़े से मैं फ्रॉक तैयार करूंगी। पहले मैं फ्रॉक की कटाई करूंगी। ये मैंने 2 पीस लिया था लॉन का। ये लॉन का फैब्रिक है। ये 2.5 गज का पीस है। ये डबल कपड़ा है। इस पीस की चौड़ाई 35 इंच है। लंबाई मैंने इसकी 36 इंच रखनी है। अब मैं इसे इस तरह से डबल फोल्ड कर लूंगी। अब मैं अजाफी पीस उतार लूंगी। ये 4 पीस हैं बैक और फ्रंट साइड के, मैंने डबल इसे कर लिए। ये साइड खुले वाली है और ये बंद वाली है। अब मैं तीरे का निशान लगाऊंगी 7.5 इंच पे। कंधे की लंबाई मैंने ली है 8 इंच। चेस्ट की चौड़ाई लूंगी 10 इंच। अब यहाँ पे मैं आधे इंच पे फ्रंट साइड का ये वाला लाइन ड्रा करूंगी इस तरह से। ये मैं बैक साइड की गुलाई करूंगी और यहाँ पे फ्रंट साइड की इस तरह से। यहाँ पे मैं 5 इंच का निशान लगाऊंगी। कमर की चौड़ाई मैंने रखनी है 8 इंच।
अब मैं यहाँ से इस तरह से ए लाइन शेप दे दूंगी। नीचे से मैं 3 इंच पे गुलाई करूंगी। शर्ट की जो है बोट नेक बनाऊंगी। अब मैं यहाँ पे निशान लगा लूंगी 4 इंच पे और बैक साइड की गहराई करूंगी 2 इंच और फ्रंट साइड के लिए मैं बुकरम की कटाई करूंगी। फ्रंट साइड के लिए मैं बुकरम कटाई करके लगाऊंगी। ये निशान मैंने 15 इंच पे लगाया और यहाँ पे मैं 4 इंच पे ये वाला निशान लगाऊंगी क्योंकि मैंने इसमें कलियां डालनी है। यहाँ पे मैंने 4 इंच पे निशान लगाया और नीचे मैं लगाऊंगी 6 इंच पे निशान। ये जो मैंने निशान लगाया ऊपर वाले निशान से इस निशान को मिला दूंगी। ये जो साइड से पीस निकला है इससे मैं कलियां तैयार करूंगी। कलियों की लंबाई मैंने लेनी है 20 इंच। अब इसे इस तरह से तिरछा कटाई करूंगी इस साइड से भी। अब इसे इस साइड से भी सीधा कर लूंगी।
नीचे से इन कलियों की चौड़ाई बनी है 8 इंच। इसकी लंबाई मैंने रखनी है 20.5 इंच। 16 इंच तक मैंने इसकी कटाई की है। 16 इंच तक से नीचे मैं कलियां अटैच करूंगी इस तरह से। इस कपड़े से बाजू तैयार करूंगी। बाजू की लंबाई कम है। अब मैं इसके दरमियान में ये वाली लेस अटैच करूंगी और ये वाला कपड़ा जो है फ्रंट साइड पे अटैच करूंगी इस तरह से। इसकी लंबाई मुकम्मल हो जाएगी 20 इंच इसकी लंबाई मैंने बाजू की रखनी है। अब मैं इस तरह से इसको रख के कटाई कर लूंगी। बाजू की चौड़ाई मैंने ली है 8 इंच। अब मैं बिल्कुल सीधा सीधा इसकी कटाई कर लूंगी। 3 इंच मैंने बाजू की गुलाई करनी है। अब मैं पजामे की कटाई कर लूंगी। ऊपर से 1.5 इंच छोड़ूंगी नेफे के लिए और पजामे की लंबाई मैंने 36 इंच रखनी है। 1.5 इंच ही मैंने नीचे से छोड़ा।
आसन की लंबाई रखूंगी 14 इंच। ये निशान लगाऊंगी 14 इंच पे और यहाँ पे 2 इंच पे निशान लगाऊंगी और सीधी लाइन ड्रा करूंगी। तकरीबन 9 इंच तक मैंने ये सीधी लाइन ड्रा की है। अब ऊपर से यहाँ से मैं गुलाई दूंगी इस तरह से। 18 इंच तक मैंने ये निशान लगाया और दरमियान से पांचा रखूंगी 7.5 इंच, क्योंकि दोनों साइड पे सिलाई लगनी है, सिलाई का मार्जिन छोड़ते हुए। ये 8 इंच तक मैंने सीधी लाइन ड्रा की है और यहाँ से मैं गुलाई दूंगी। अब इन निशानों के ऊपर ऊपर कटाई कर लूंगी। ये मैंने गले की कटाई के लिए बुकरम का पीस लिया है, इसे मैंने डबल फोल्ड किया हुआ है। इसकी चौड़ाई 7 इंच ली है, 7 इंच से थोड़ी सी ज्यादा है, और 7 इंच मैंने लंबाई ली है। अब मैं यहाँ पे 4 इंच पे निशान लगाऊंगी। यहाँ पे मैं 3.5 इंच पे निशान लगाऊंगी। अब इसकी इस तरह से गुलाई करूंगी। अब मैं यहाँ पे 3 इंच पे निशान लगाऊंगी।
ये गले की कटाई मैंने कर ली है। अब मैं इस कपड़े के ऊपर इसे पेस्ट करूंगी। अब मैं इस कपड़े को फोल्ड करके पहले सिलाई लगाऊंगी, फिर इस गले को फ्रॉक के साथ अटैच करूंगी। यहाँ पे मैं 4 इंच पे निशान लगाऊंगी और इस जगह पे भी कट लगा दूंगी। अब जहाँ पे इस तरह से गले को रखूंगी और इसमें कॉमन पिन लगा दूंगी।
यहाँ पे सिलाई लगा लूंगी और इसे सीधा कर लूंगी। इसका जो अजाफी पीस था इस तरह का सारा का सारा मैंने मोड़ते हुए यहाँ पे कॉमन पिन लगा दी है। अब मैं यहाँ पे सिलाई लगा लूँगी इसके किनारे किनारे पे। पहले मैंने सिलाई लगा के इस कपड़े को बाहर को मोड़ लिया है, उसके बाद यहाँ पे अब मैं सिलाई लगाऊंगी। अब इसके दरमियान में मैं कलियाँ अटैच करूँगी इस तरह से रखते हुए। यहाँ पे सिलाई लगाऊंगी, यहाँ पे सिलाई लगा के इसे मोड़ लूंगी। इसी तरह से दूसरी साइड पे भी कली अटैच कर लूंगी।
माशाल्लाह ड्रेस की कटिंग और स्टिचिंग मुकम्मल हो गई है। माशाल्लाह बहुत ही प्यारी कलियों वाली फ्राक बन गई है। ये इसके साथ मैंने पजामा भी तैयार कर लिया। इसकी कटिंग मैंने दिखाई थी आपको। ऊपर से फिटिंग वाली, नीचे से खुले घेर वाली माशाल्लाह ये फ्राक बहुत ही प्यारी लगती है। जो कलियों में बनती है, नीचे से बिल्कुल खुला घेर बनता है और ऊपर से फिटिंग में आती है। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।